अगर आपके पास पीडीएफ है अंग्रेजी वाली तो उसको एडिट करने में कोई समस्या नहीं होती, क्योंकि मोस्टली जो एडिटर्स हैं वो इंग्लिश को सपोर्ट करते हैं। लेकिन अगर आपकी पीडीएफ हिंदी में है तो एडिटिंग में बड़ी असुविधा होती है। हालांकि यदि आपकी जो पीडीएफ है वो अगर कृतिदेव में है और OCR वाली है तो आप सिंपली उसे सिलेक्ट कर सकते हैं, कॉपी कर सकते हैं और आप आसानी से उसे अपडेट कर सकते हैं। जैसे मैंने इसे कॉपी किया एंड देन मैं यहाँ पर पेस्ट करूँगा। हालांकि इसमें क्या होता है, जब हम इसे कॉपी करते हैं तो इसकी जो फॉर्मेटिंग है वो थोड़ी सी चली जाती है, तो इसको हमें मैनुअली एडजस्ट करना होता है, लेकिन वो फाइनली कॉपी हो जाता है। कॉपी हो गया। अभी आप देखें इसका जस्टिफिकेशन मिस हो गया, तो मैं इसको मैनुअली फिक्स कर लूँगा। मैंने डिलीट कर करके इसका जो एंटर है ना, ऑटोमेटिकली वो लाइन ब्रेक होती है ना, तो हर उस लाइन ब्रेक को वो एज ए एंटर काउंट करता है कॉपी करते टाइम। तो मैंने कर लिया। अभी आप देखें कि मेरा ये प्रॉपर कॉपी हो गया है। लेकिन अगर आपका जो पीडीएफ है वो कृतिदेव या देवलिस में ना होकर यूनिकोड में है तो ये कॉपी वाली ट्रिक भी काम नहीं करती। आप देखेंगे, ट्राई करेंगे, सिलेक्ट हो गया, कॉपी भी हो गया, लेकिन वो जो कंटेंट है वो प्रॉपर कॉपी नहीं होता। आप देखेंगे तो गोल डिब्बे टाइप से इसमें बन के आ जाते हैं, ठीक है। और इनको मतलब फॉन्ट अप्लाई करके भी फिक्स नहीं कर सकते। अगर आप ट्राई करें कि इसमें फॉन्ट अप्लाई कर दें तो भी वो पॉसिबल नहीं हो पाता। आप चाहें तो देख सकते हैं, जैसे मैंने दूसरा अप्लाई किया तो भी आप देखो नहीं सुधरा, वो टूटा फूटा लिखा ही है, ठीक है। तो इन कंडीशन में हम क्या कर सकते हैं, कैसे आप इसका कंटेंट निकालेंगे, उसको अपडेट करेंगे, या फिर कुछ बढ़ाना है, कॉपी करना है, मुझे अच्छा लग रहा है तो आर्टिकल बनाना है, कुछ भी करना है, तो ऐसी कंडीशन में हम कैसे इनका टेक्स्ट extract करते हैं। बहुत ही सिंपल है। एक और कंडीशन हो सकती है कि आपका जो पीडीएफ है वो कॉपी करने लायक ही ना हो, मतलब भले कृतिदेव में टाइप किया हो पर सामने वाले बंदे ने इमेज बना के पीडीएफ बनाई हो, इमेज टू पीडीएफ वाली, तो वो सिलेक्ट नहीं होता। तो कृतिदेव हो या फिर यूनिकोड हो, एक ही जैसी कंडीशन हो जाती है। तो ऐसी पीडीएफों से हम टेक्स्ट को कैसे कॉपी कर सकते हैं, बहुत ही सिंपल है। आपको करना क्या है, कोई भी ब्राउज़र आप ओपन कर लीजिए, जैसे मैंने यहाँ पे एज ओपन कर रखा है, और सिंपली आपको सर्च करना है i2ocr, ठीक है। ये बहुत सारी मतलब वेबसाइट वो लैंग्वेजेस को OCR में कन्वर्ट करती है, इमेजेस को, ठीक है। तो i2ocr के अलावा भी हो सकता है बहुत सारी अच्छी वेबसाइट्स हों, जस्ट मैं एक यूज़ करके बता रहा हूँ कि कैसे काम करती है, ठीक है। तो i2ocr मुझे हिंदी करना है, मतलब हिंदी का कन्वर्ट करना है, तो वो मैंने हिंदी कर दिया और सिंपली जब मैं क्लिक करूँगा तो डायरेक्टली वो हिंदी वाला ही आएगा, तो मुझे लैंग्वेज चूज़ नहीं करनी पड़ेगी, ठीक है। अभी आप देखेंगे कि डायरेक्टली जो पेज है वो हिंदी OCR का खुल गया, तो मुझे यहाँ पे लैंग्वेज जो है ना वो चूज़ नहीं करनी, डायरेक्टली हिंदी चूज़ है। बाय डिफ़ॉल्ट अगर वो यहाँ पे अंग्रेजी या कुछ और आता है तो आप यहाँ पे हिंदी कर सकते हैं, अगर आप हिंदी कन्वर्ट कर रहे हैं तो। जैसा कि मैंने बताया कि इसमें बहुत सारे लैंग्वेज हैं तो आप अंग्रेजी भी कर सकते हैं। कोई अगर इंग्लिश वाली फाइल है जो कि J P G to P D F बनी है उसको भी आप कर सकते हैं। यहाँ पर क्या है, दो प्रकार से होता है, एक तो इमेज होता है और दूसरा आप पीडीएफ से भी कर सकते हैं, ठीक है।
और यूआरएल से भी कर सकते हैं। यूआरएल दिया है तो फिलहाल हमारे पास क्या है, पीडीएफ। हालांकि इसमें क्या होता है ना कि वो पीडीएफ से इमेज बनाएगा, ठीक है। तो इस पर टाइम वेस्ट करने से बेस्ट ये है कि आप जो अपनी इमेज है उसको ही स्क्रीनशॉट ले लें या फिर कैसे भी करके उसको इमेज में कन्वर्ट कर लें। स्क्रीनशॉट सबसे बेस्ट ऑप्शन होता है। तो मैं जैसे सपोज़ कीजिए इसी का एक स्क्रीनशॉट ले लेता हूँ, थोड़ा सा मैं इसे जूम करता हूँ। ओके, एंड स्क्रीनशॉट लेने के लिए शॉर्टकट की भी हो सकती है आपके पास, या फिर आप सिंपली प्रिंट स्क्रीन बटन होता है उससे भी स्क्रीनशॉट ले सकते हैं। हालांकि ये चार लाइन है, चार सौ लाइन होंगी तो भी स्क्रीनशॉट उतने ही टाइम में होता है और OCR रिकॉग्निशन उतने ही टाइम में होता है, ठीक है। सो जस्ट मैं एक प्रोसेस बता रहा हूँ कि ये कैसे काम करता है। तो मैंने स्क्रीनशॉट लिया, सिंपली इसको मैंने पेंट में पेस्ट कर लिया। मैं पेंट में क्यों कर रहा हूँ, क्योंकि हो सकता है आप चार लाइन की बजाय चार सौ लाइन करें तो इसको बढ़ा बढ़ा के वो यहाँ पर नीचे पेस्ट कर करके कर करके एक इमेज बना लें एक बार में, और फाइनली फिर उसको OCR में कन्वर्ट कर दें। तो मैं इसको ना जस्ट डेमो के तौर पे कुछ भी लिख देता हूँ और सेव कर देता हूँ, ठीक है। देन सेव. अब हमारा कंटेंट रेडी टू अपलोड है। ओके, सो हम यहाँ पर सेलेक्ट करेंगे इमेज फाइल को और हमने डेस्कटॉप पे रखी हुई है। ओके, ये गड़बड़ वाला नाम यहाँ पे रिकॉग्निस मतलब ये कर दीजिए कि आप रोबोट नहीं है, ये इंसान ही है। क्रॉस बाग को सिलेक्ट करना है तो कर देता हूँ, क्या फ़र्क पड़ रहा है। और तो कहीं कार दिख नहीं रही है भी है। चलो हो गया। दस पंद्रह सेकंड में ये उसको कवर कर लेगा। ऐसा नहीं है कि केवल चार लाइन के लिए दस पंद्रह सेकंड लगे, जैसा कि मैंने बताया चार सौ लाइन भी होती ना तो भी उतना ही टाइम लेता वो। तो अगर कोई लंबा चौड़ा कंटेंट है तो मैनुअल टाइप करने से अगर आपको बचना है तो सिंपली इमेज में कन्वर्ट करो, यहाँ पे अपलोड करो, क्लिक करो और आपका टेक्स्ट तैयार। क्लियर। यहाँ से आप कंटेंट को उठा लो, ये जो कंटेंट है आपका तैयार हो चुका है। वही चीज़ है कि जस्टिफिकेशन वाला लॉजिक काम करता है कि ये आपका वो चला जाता है। बट आप देखो कि चार एंटर दबाते ही हमारे पास ये मेन कंटेंट आ चुका है जो कि हम कॉपी नहीं कर पा रहे थे। यहाँ पे आप देखें, हम यहाँ पे ट्राई कर रहे थे वो कॉपी नहीं हो रहा था, देखो, बट यहाँ पर हमारे पास वो कंटेंट आ चुका है, ठीक है। हो सकता है ये चार की बजाय चार सौ लाइनें होती, दो चार छः दस पेज होते, तो सिंपली हमें स्क्रीनशॉट लेना था कि लंबी चौड़ी इमेज कर लेते, क्लिक करना है, सिंपली अपलोड करना है और वो आपका टेक्स्ट तैयार। तो ऐसे करके आप डेटा क्रिएट कर सकते हैं। मतलब अगर कंटेंट कॉपी नहीं हो रहा, सेलेक्ट नहीं हो रहा, टाइप नहीं करना चाहते, तो आप उसका डेटा आसानी से OCR के ज़रिए रिकॉग्नाइज करके कॉपी कर सकते हैं। सिंपल।